पूरी तरह से जैपूर का वर्तमान जो महौल है जो आपका वर्तमान आपका मौसम है उसका पूरी तरह से आनन ले रहे होंगे और इसी आननत को थोड़ा और बढ़ाने के लिए राजस्थान पुलिस विभाग के द्वारा एक बहुत बड़ी खुशखबरी जो है वो आपके लिए जारी की गई है ये खुशखबरी क्या है किस से संबंदित है जैसा कि आप थमनेल में देख रहे हैं राजस्थान पुलिस राजस्थान पुलिस कॉंस्टेबल की जो भरती है उसके लिए एक बहुत महत्पूर सूचना जो है वो जारी होई है बहुत लंबा जो इंतजार आपने जो है किया था इस वेकेंसी के लिए अब वो इंतजार जो है वो समाप्त होने वाला है और आज हम इस वीडियो में आपका जो है इसी विशे की चर्चा करेंगे वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा बहुत छोटी सी वीडियो है आपका बहुत कम समय माँँगा और आप जो है इस वीडियो को अगर आपको लगता है कि वीडियो में जो कंटेंट है वो आपके लिए लापकारी है तो वीडियो को शेयर जरूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा तो राजस्थान में आपको पता है दोस्तों कि राजस्थान के अंतरगत पुलिस की जो वेकेंसी है उसकी मांग राजस्थान के विभिन मंचों द्वारा विभिन आपकी जो संस्था हैं उनके द्वारा प्रस्तुत की जा रही थी कि आख वो कदम क्या है वो हम देख लेते हैं ये आपके सामने एक noटे से आप इस no artist को देख सकते हैं और ये no stipusz आपका जारी किया गया है किसके द्वारा जैसा कि आप देख रहे हैं उपन लिखा है कार्याले महा निदेशक पुलिस राजस्थान जैपुर किसके द्वारा कार्याले महा निदेशक पुलिस राजस्थान जैपुर मैं इसकी size जो है अगर size की बात की जाए तो मैं इसकी थोड़ा सा size घटा देता हूँ ताकि आपको जो है यह और clear visible हो सके आप बिलकुल वीडियो में आप comment करके भी बता देना कि हाँ sir clear visible हो रही है अब देखे यह जो है आपका यह किसके द्वारा notice जारी की गई है अब यह notice जारी होई है कार्याल है महा निदेशक पुलिस राजिस्थान जैपुर्द्वारा जो महा निदेशक है उनके द्वारा इसे जारी किया गया है अब इसमें जारी क्या किया गया वो बताया गया है कि भाई देखे विशय क्या है दिनांक 162023 के आधार पर constable के रिक्त पदों की सूचना भेजवाने के संबंध में अब आप कहेंगे कि सर ये सूचना किसको भीजवानी है हमें थोड़ी भेजवानी है भाई हम तो नौकरी का इंतजार कर रहा है हम थोड़ी सूचना भीजवाएंगे तो देखे ये महा निदेशक ने जो है ये सूचना किसके लिए ज उशकता है जैसे उदारन के लिए भाई मान लीजे जैपूर की अगर बात की जाए तो जैपूर में अभी वर्टमान में मान लीजे 5,000 पुलीस वाले हैं लेकिन आपका जो है नीड कितनी है 7,000 की है तो भाई जो आपका गैप बचा वो कितना है 2,000 कितना है 2000 तो जैपूर के आपके जो थाने हैं वो अपना बताएंगे कि सर देखे हमारे यां इसे इस थाने में इतनी इतने पद रिक्त हैं तो हमें जो है इतने जवानों की आउशक्ता पड़ेगी इतने पुलिस कौंस्टेबल की आउशक्ता पड़ेगी अब बात यह है कि आपको लगेगा कि सर अगर इस तरह से पूरे जैपूर के आपके जिले हैं अगर उनके द्वारा इस तरह से बताया जाएगा तो फिर तो वैकेंसी बहुत जादा आएगी तो बिल्कुल सही सोच रहे हैं आप वैकेंसियों की संख्या बहुत जादा आएगी निश्चित मा एक दम इतना बड़ा उपहार देदे कि सीधा सीधा 2000 जैपुर के और फिर बांकी अंद जीलों के इसी तरह से जोड़ते जाए लेकिन हाँ अगर 2000 रिखतियां हैं तो सरकार 1500 के लिए कोटिफिकेशन तो निकालेगी निकालेगी 101 परसेंट तो एक बार इस सूचना को और आध्यान से आप देख लीजे और इसे आप डाउनलोड भी कर सकते हैं इसमें लिखा गया है विश्या अंतरगत लेक है कि दिनांक 1623 को आधार मानकर आधार किसको माना गया है 1623 को आधार माना गया है उसको आधार मानकर कॉंस्टेबल सामान नॉर्मल बैंड चालक घुरसवार स्वान दल इन सभीयों के लिए कितने पद रिक्त है के रिक्त पदों की सूचना रोस्टर आवश्यक रूप से भिजवाया जाना सुनिश्चित कराएं और किस में कराएं आपका तीन देवस में डीफलो पोर्टल में अब ये डीफलो पोर्टल जो है वो क्या है ये एक ऐसा पोर्टल है जिसमें आपकी सूचना है पुलिस विभाग जो है वो डालता रहता है कि देखिए आपका ये मतलब आंतरिक एक पोर्टल है जो आपके प्रसाशन के दौरा उपयोग कि जाता है और इसमें आपका जो है ये भेजा गया कि भाई हमें जो है तीन दिन के अंदर बताईए कि जैपूर में कितने थानों में कितने आपके constable के ओशकता है चाहे वो सामान constable हो चाहे वो band हो चाहे चालक हो आपका जो है चाहे घुरसवार हो या स्वान दल हो तो ये बहुत अच्छा आपका जो है एक प्रकार से अगर देखा जाए तो महाने देशक द्वारा जो है इस सूचना से एक चीज तो निश्टेत कर दी गई है कि आने वाले कुछ दिनों के अंदर अंदर आपको राजस्थान constable की एक बहुत बढ़िया वेकंसी जो है वो देखने को मिलेगी तो देखिए पूरी तरह से तयारी में लगे रही है मैंने कई वीडियो में कई बार आप से कहा है कि देखिए अभी राजस्थान में चु कोई अभी आपका विग्यप्ती जारी नहीं होई है कि कितने स्कोर काड में कौन सा डिपार्टमेंट जो है उसके लिए आप जो है इलिजबल माने जाएंगे इसलिए अभी बिलकुल समय है कि गाड़ी का जो गेर है उसे बढ़ाया जाए ना कि नूट्रल किया जाए तो ब आप भी आश्चर चकित रहेंगे वेकेंसियों की संख्यात देख कर तो उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आया होगा और आपने चैनल सब्सक्राइब कर दिया होगा धन्यवाद